तो खेलो दोस्तो विल्कम तो मैं न्यू ब्लॉग अशका ब्लॉग में पुछने है आसो हने वाला है वीडियो में ने देए तो गाइस देख सकते हो यह हमारा ग्राउंड है और इसमें मैं थोड़ा बहुत इक्सराइज तो ने में बाकिंग कर रहा हूं तो ग्राउंड देख लो यहीं दो चार राउंड माल कर आज आता हूं इसे वड़ा फ्लावर वलावर देख लो मैं तो फूल कितने अच्छे कुछ बूदार है तो फाइनली दस मिनट का मेडिटेशन हो गया इस पॉल में ही हूं और आपको मैं रिव्यू बताऊंगा लास्ट में ओके सो हलो दोस्तों यह आपको दीगरा होगा यार मैं पुरी तर से भींग चुका हूं होगी मैं हाड वर्किंग करके मैं अपना मतलब मैं क्या करता हूं आगर दस मिनट मेडिशन करता हूं थोड़ा स्टैजिंग करता हूं फीड चेकर को एक्टिब करने में लगा हूं जो किया डेशिक्स हो चुका है देख सकते हो पुरी तरह से मैं भींग चुका हूं गाई इस पुरा बॉड़ी मेरा भींग चुका है और मैं जाले कोई कहीं नहीं बस यहीं पर इस ग्राउंड पर एक छोटे से स्पीस में मतलब खुद को आइसोलेट कर लेता हूं आइसोलेट करने का मतलब मैं एयर वर्स लगा लेता हूं जो कि बाहर का साउंड मेरे को डिस्टरब ना करें और मैं जो कारे है जैसे मेडिटेशन थोड़ा स्ट्रेशिंग इक्सरसाइज वह तो मैंने आपको नहीं दिखाया पर मेरे रिजर्ट से देख सकते हो मैंने पुरा एक्सरसाइज की करकर चेकर को एक्ट देखो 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 देख देख पावर पढ़ रहा है कि पुजिन में और बढ़ी आएगा तो अभी तो वस्षिर्वात है अभी इसको मेरे को हैंड़ेट एक्स तक लेके जाना है जो कि आज सीक्सी हुआ है और जो भी मेनत लगेगा मैं उसके लिए हार नहीं मानूंगा और मैं हमेशा पता स्टूरी में क्यों रहते हैं कि अभी देख सकते हो जो इस तरह का है कि मजा आगया गाई इसक्रसाइज करने को बता नहीं सकता हो आप लोग मेरे को सपोर्ट करिए ताकि मैं इसे हंड़ेट एक्सर पहुंचाने में सारा मतलब अपना जो मेहिनर्ट टा आपको रिजर्ड रिलास में दिखे हो कि मैं खुद को कितना इंप्रूफ किया हूं पहले से और बाद में तो सी यू एंड कीप स्पोर्टिंग मी गाईज ऑग देख यार पुड़ी तरह भींची गया है बता अब जा रहा हूं मैं जाकर थोड़ा डाइट प्लान करूंग तो यहां पर थोड़ा स्नैप बनाने का मोड कर गया गाईज क्या बता हूं देखिए रहोगे पूरात नहीं दिए यहां मजा गया तो गाईज अब घर जाने का टाइम हो चुका है तो थैंक्यू वीडियो में सपोर्ट किजिए ओके